आपका वी क्लासेस डाउट्स में और आपका प्रेशन है कि सरकार को जन शुविधाओं के लिए पैसे कहां से मिलते हैं तो देगे जन शुविधा का मतलब होता है साड़क बनाना होस्पीटल बनाना श्कूल बनाना या फिर राशन फिरी में वित्रन करना या सस्ती दरों में एक रुपया दो रुपया किलो तो यह सारी चीजे क्या है जन शुविधाओं जनता के लिए उपलब्त कराई गई शुविधा को जन शुविधाओं कहते हैं लेकिन सरकार जो चीजे फ्री में करवा रहे हैं उनके लिए पैसे उनके पास कहां से आता है यही सवाल है तो इ कर्ज भी लेती है तो कई सारे ऐसे स्रोत रहें वहासे कर्ज भी ले सकते है या तो सरकार खुद किसी वड़े बैंक से उधार ले करके जन्शुविधायं उबलब्द करा सकते हैं दूसरा चीज है निगम कर, जो भी आप नगर निगम में रहते हैं तो वहाँ पर नगर निगम टैक्स लगता है उससे भी पैसा आता है उससे भी जन्द सुविदा है उपलग दिकराई जाए फिर आएकर यह जो इंकम टैक्स होता है यह सबसे बड़ा सौर्स है इसके अलावा सीमा सुल्क जैसे बॉर्डर वगरा प पार करते हैं तो वहाँ पर भी आपको टैक्स लगता है तो यह जो बॉर्डर टैक्स है उससे भी पैसा मिलता है इसके बाद के अंदर यह उत्पाद सुल्क जो उत्पादन होता है उसमें भी टैक्स आता है उससे बहुता है कोई भी सेवा यह अन्य कर उसमें सेवा जैसे क अगर आप सीनेमा देखने गए तो सीनेमा क्या एक परकार का सेवा है वहाँ पर भी आपसे टेक्स लिया आता है और वो टेक्स सरकार के पास जमा होता है तो वह भी एक परकार का सेवा कर है इसके अलावे कई अन्य सौर्स हैं जहां से सरकार को पैसे मिलते हैं और उन पैसों क को जन शुविधाओं के लिए खर्च करते हैं यह था आपके सवाल का जवाब ऐसे और सवालों के जवाब के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें